नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि नए साल में केंद्रीय कर्मचारी को मिलेंगे तीन बड़े तोहफे, उल्टी गिनती हो गई है शुरू। तो दोस्तों, नए साल में केंद्रीय कर्मचारी को मिलने वाले कई सारे इनाम हैं। मीडिया में आ रही खबरों के मुताबिक 1 मार्च 2023 को कैबिनेट की होने वाली बैठक में महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी पर अंतिम मोहर लग जाएगी। अगर ऐसा होता है तो 31 मार्च से कर्मचारी की सैलरी में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, सरकारी कर्मचारी के वेतन में अधिकतम नब्बे हज़ार रुपये की बढ़ोतरी हो सकती है। साथ में वेतन आयोग के मुताबिक सरकार को साल में दो बार डीए बढ़ाना होता है। अगर पिछले सालों का रिकॉर्ड देखें तो सरकार मार्च और जुलाई में डीए बढ़ाती है। दोस्तों, यूनियन बजट के करीब एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों को फायदा मिलेगा। केंद्र सरकार जल्दी केंद्रीय कर्मचारी को मार्च में मिलने वाले महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी कर सकती है। एक बार फिर उम्मीद की जा रही कि सरकार महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी करेगी। यह बढ़ोतरी एक जनवरी 2023 से मानी जाएगी। अभी सरकारी कर्मचारियों का डीए अड़तीस प्रतिशत की दर से मिल रहा है। अगर सरकार तीन प्रतिशत और बढ़ाते तो कर्मचारियों का डीए बढ़कर इकतालीस प्रतिशत हो जाएगा, यानी आपको अपने बेसिक सैलरी का इकतालीस प्रतिशत डीए मिलेगा। यह नई दरें जनवरी 2023 से लागू होंगी। दोस्तों, महंगाई से जुड़े एआईसीपीआई इंडेक्स के आधार पर ही डीए में बढ़ोतरी तय की जाती है। अब डीए में तीन प्रतिशत का इजाफा होना तय माना जा रहा है। इस आधार पर अगर अगर देखा जाए तो कैबिनेट सचिव स्तर पर काम कर रहे केंद्रीय कर्मचारियों का, जिनका वेतन दो लाख पचास हजार रुपये है, उनका वेतन में सात हजार पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी होगी। यह बढ़ोतरी एक महीने की होगी। अलग से देखा जाए तो उनको पूरे साल का ये सालाना बढ़ोतरी नब्बे हज़ार रुपये की होगी। वही तीस हज़ार रुपये महीना कमाने वाले कर्मचारियों के वेतन में नौ सौ रुपये का इजाफा होगा। अगर सालाना उनकी भी देखी जाए तो दस हज़ार आठ सौ रुपये की बढ़ोतरी होगी। सरकार साल में दो बार महंगाई भत्ता बढ़ाती है। देश का आम बजट पेश होने के बाद केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में बड़ा इजाफा होने की उम्मीद है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो सरकार बजट के बाद फिटमेंट फैक्टर भी बढ़ाने पर फैसला ले सकती है। पहले साल 2022 के अंत में इस पर सरकार की ओर से ऐलान की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब उम्मीद है कि बजट के बाद इस फैक्टर में इजाफा हो सकता है। दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो केंद्रीय कर्मचारियों का फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात से बढ़कर तीन दशमलव छः आठ हो जाएगा। वहीं अगर बात करते हैं तो कर्मचारी का जो 18 महीने का डीए एरियर पेंडिंग है उस पर भी खुशखबरी मिल सकती है। आने वाला बजट केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आने वाला है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।